यशो मदी मईया के नंदिलाला के करन वत्थर अभी तक तप्रो है मेरे तो बाँ जल गए सच्ची यासे निगलू तो गंगा नालू गारो सब पूपिया भी यही काना हाँ दाउ मिया भी कहती है तू बड़ा होजा तू में गंगा नालू तू तरहले कब घरे तू में गंगा नालू अच्छी तू भूजर करना अरम कर दें तू मैं गंगा नालू हाँ मा भी बात बात पर ऐसा ही कैती है और जब मैंने इसका कानट पूचा तो उन्हों ने बताया कि गंगा में श्नान करें से सारे पाप दूल जाते हैं सुनो गवापालक सुनो यह सुखा सुखा पात छोड़ो यामुना जी के किनारे किनारे होके चलते हैं बहुत आनें दाएगा काना ता गंगा की बात कर रहा था यामुना की नहीं ताओ आप चलिए चुछ साही तुम मुश्कुरा क्यो रहे हो कौनसी इतना बन रहे है तुमारे मस्तिस में आरा म्यूमा क्यो और तू जा रहा है इतने कोमल अठंडी है या कि बुमी काना बहुत मढ़िया मारत्यूनो है तुने पिछले मांग पे चलते रहते तो घर पोचने से पहले ही प्राण निकल जाते हो मारे यही तो यामुना जी का चुमत कारे सखाओ अब समझा कि तुने यह वाला मार के चुना था पर काना अंगास नांगी समस्या कर समाधान कैसे निकालो गतू उसमें तो यामुना जी भी सहता नहीं कर पहेंगी क्या पता करी जा देवी यमुना आज आपके लहरों में अलगी उत्सा है बहुत प्रसंन लग रही है आज प्रिनाम देवी गंगा प्रशंता की बात तो है ही व्रिंदावन में मेरे तट के निकट से होकर आज श्रेक्रिष्न जा रहे हैं मेरा जल उनके चरन कमलों को इस पर्ष कर पा रहा है देवी बस यही सोच कर एक एक बूल हर्शित हो रहा है देवी आप कितने सभाग्य शाली है देवी प्रभू विश्नु के अपतार श्री क्रिष्न के चरन कमलों का स्पर्ष उनका वंदन कर सकती है आप उनकी लीलाय देख सकती है मित्य ही उनके दर्शन का पुन्य प्रताप प्राप्त कर सकती है किसी तरह आपके जैसा सभाग्य मुझे मिल पाता तो धन्य हो जाती मैं किसे इच्छा पूरी करने का वर्दान दे रहे हो का ना चिंता मती कर दाओ अब गंगाजी विंदावन पदानने वाली है परे कैसे है सब आप है यदि शीक्रिष्ण चाहें तो सब कोई संभव है देवी तो फिर मैं उस शन की प्रतिक्षा करूंगी जब प्रभू के दर्शन मुझे भी प्राप्त होंगे अब हर शन मेरे अधरों पर एक ही प्रातना होगी कि वो शन शिगर आए लगतो है इस बर धिपावनी की सारी संजावट का दाय तो घर के पूर्सोन ले रखो है रुको जी सुनो आपने तो काना को वचन दिया था ना कि अब हम पीछे पीछे उसके साथ बन में ना जाएंगे फिर क्यो ले जा रहे हो मुझे कहीं काना फिर से क्रोधत होगा उतो और आप अपना वचन तोड़ोगे किसने कही मैं तुम्हें बन ले जा रहोगे हैं स्मरण करो यह सुदा मैंने कही थी के मैं तुम्हें काना के पास ले जा रहो ध्यान से देखो गौदली बेला है काना बस आतो ही होग इच्छा, तो जे चतुराई दिखाईए आपने दिखानी ही पड़ती है सुधरानी जब आपने लल्ला और लल्ला की मैया को दिये हुए वचन का मान रखना होतो चतुराई तो दिखानी पड़ेगे न आओ तो अपने अपने पतियों को काम सौप कर सब यहां आगई जे इसी को तो ममता कहते है नंद जी ती पाबली जैसे त्योहार के विवस्था छोड़कर सब अपने लल्ला की प्रतिक्छा में है जे आगे सारे बालक मैया तुम्हारे करने का अर्थ क्या है काना कि गंगा जी आचले आएंगी पर यह तो असंभव है तुम्कोई बादे शीर्त्रनाओ त्यों गंगा जी को फिरंदावन उतार लोगे पर अलग भी तो नहीं है मैं और हो हम दोनों एकी है देखो तो सीन आरायन के जैसे सचधच के गया था और कैसे भभूत में निपटके भोले नाथ के जैसे बन के लोटो है हम दोनों एकी दो है माईया कोई अंतर ना है मुझमार शीप जी मैं हम दोने जी प्रेमी है पराणियों से भी निसास भाव चे प्रेम करते है और पश्यों शे भी अंतर है तो केवल इत्ता की मैं गवपालक कहलाता हूं और वो पस्टू पती इन गवपालक कहलाता हूं और वो पस्टू पती और वो पस्टू पती बन में पहले दिन कैसा गयो काना अपने हाथ से माखन बनाकर उजवल से भिजवाया था इसने दिया की नहीं तुझे? और मैंने चिदामा के हाथ तेरे लिए गुडवाला दही भेचा था तो ने खायो की ना? मैं तो कोई देखी ना रहा सची सची बता काना, तेरे दाउने तेरा ध्यान रखा की ना? कोई हमसे भी तो पूछला भी तो कोई ध्यानी ना देर हुए अरे, अपने अपने लल्ला को देखो मेरे काना के पीछे पड़ी है सब की सब गयाउने जादा परिशान तो ना किया ना? और वन में भय तो ना लगो काना, भोजन समय पे करो था कि भूल गया था हाँ हाँ हाँ, मैंने आप सब के भेजे पकवान भी खाए और आप सब को बहुत परण करो इसलिए तो आप सब के लिए वन से कच्छोना कच्छोन आयाँ मैं कपसे इसके लिए व्याकुल थी मैं कहीं खड़ी थी पर इसके पास तो इतना भी समय ना है अपनी मैया के और आख उठा के भी देख ले क्या हो वो इतनी देड़ तक इसकी प्रितिक्सा की और अब आयो है तो कुरोधित होके जा रही है थेवल कोपियों का ध्यान है मैया का कच्छो ध्यान ही ना है बस मैं ही मुर्ग हूँ पूरा दिन इसको समरन करती रही भूखी प्यासी इसके चिंता करती रही परचे कोपियों के लिए फूल लायो है और अपनी मैया के लिए कच्छो ना मैया अरे वाँ मेरे स्वागत्ते तो पूरा विंदावन सजाद्यों आपने अधिक प्रसंद्यों के आवसकता ना है विंदावन तेरे लौटने की प्रसंद्या में ना राम जी क्या योध्या लौटने की प्रसंद्या में सज्रों है ती पावली है कल वो सागर भी तो मेरा इथा मैया दिवाली की प्रसंद्या भी तो मेरी लेई है हर मैया के लिए उसका लल्ला जी रामी हो तो आए तेना मैया जे किसने कहो तुझसे नाना मैंने कचो न बोला इसे अपने राम को विद्दे से ना लगाओगी मैया तुझे अच्छे से पहचानती हूँ मैं रिदे से ना लगनो है तुझे तुझे भूक लगी आई इसलिए सबके बाद तुझे मैया की स्मृति आती है है न? मैया की स्मृति तो सबसे बहले आती है चल जूटा ना मैया मैं सची बोल रहा हूँ मैं भनवी वन में था पर मेरा मनता आपके पास ही था इसलिए तो सबसे फिशलिस फूर लायों मैं आपके रहे जे मेरे लिए लाया है तुझ हाँ इधा यशो मती मैया के नंद लाला अरे अरे मैया मेरी दोल तो आपके लग जाएगी लग जाने दे तुझे पतो है तुझे रिदे से लगाने के लिए कित्ता तड़पी उमें मैं भी तो तड़प राता मैया शीलित आपके लिए कमल का फूल आयो हूँ भूख लगी आयोगी ना तुझे अच्छा एक बात बता लाला उन्हें कमल के फूल को विसेश क्यों कहा क्योंकि कमल कीचर में उपतो है फिर भी अपने पेच कीचर ना लोग ने देतो अपनी मरिया धाग को भंगना ने देतो ये ये दिखो मैया चल लिए इस पर ना धर पातो इसी तो यही से दोतो आना के संथार में लिपना आतो अना तक बरा रहतो है मरियादा अनासक्त कहां से आयो उत्ता सा अज्यानेकी दिन में और जे कमल का फूल मुझे देकर क्या जताना चाहतो है इसके जैसे मैं भी अनासक्त बन जाओ मुले में आनी ना है मैया मां जाने माविश्य में आसकता पड़ गया आविश्य में आवे सकता जो मुँ में आये बोलतो है चुपकर था बड़ी बड़ी बाते बाद में करना पहले तो मुझे जे बता आजबन में क्या-क्या हो तका बता सुनका भेट छिपानी पाएंगे खुश्य मा कोई तो उगल ही गएगा और जैदी उद्वल ने बताया तब तो बड़ा चलाकी बोलेगा इससे तो अच्छा है मैं ही बता दूँ बता है मैं हम सब गईयाओं की रक्षा वैसे ही कर रहे थे पर उसे शिष्टी के रक्षा अश्ट दिक्वाल करती है अच्छा हाँ पर तभी एक स्पिछे ट्रब खटना हुई एक वत अचानकी बहुत हिंसक होगा पर भगवान की नारायने सब संभालिया इसा उठा के पटको उसे एक एच्छेड में सारी समच्या समाप्त हो गई संगत का असर होतो है जिस सुना था आज देख भी लेओ लल्ला तू भी उजवल के जैसे बड़बोला होता जा रहा है चल अस अच्ची का रहा हूं मैया हम हम सभी कुप्तचरों ने अपनी आखों से देखाया महाराज एक ही बार में वच्छा सुर के प्राण चले गए ये वच्छा सुरकांत नहीं एक महा युद्ध का आरंभ है मेरे अरुस विष्णु अप्पार के मध्य है महा युद्ध फिर जासी उश्वत को इंचा करते रेखो नारायने ठांगियो कि गोपालक को कोई हानी न पोचाने दूंगो फिर उन्होंने उसे चनूती दी अब बसकर लल्ला जब से आयो है न अब से कई बार सुना चुको है मैर अंगोली से माप कर लू फिर लक्षमी जी की पक्छिन बनाने में मेरी सहायता करियो मेरे पक्छिन ने बनाने में आप सहायता करेंगे प्रभू मैया ने आज्या दी है देवी बालन दो करना होगा अभी पक्छन क्यों बना रहे हो मैया लक्षमी जी तो अभी आई ना है विपावली के दिन वो आएं इसलिए तो उनके स्वागत के लिए जे पक्छन बनाया जाता है लला पर दिवाली के दिन तो राम जी आए थे तो फिर हम लक्षमी जी के पक्छन क्यों मनाते है मैया तो राम जी के साथ बनवास से कौन लोटा था? लक्षमन जी और सीता जी और सीता जी कौन है? कोई तो लक्षमी जी है लला जब राम जी अयोध्या लोटे तो वे अपने साथ स्री, अधात, सुख, सम्रिध्धी और संपन्नता लेकर आए जे पक्चन लक्ष्मी जी के रूप में उसी का प्रतीक है काना समझाई? लो, मुझे तो पूर्णा मौसी के हाँ जाना है उनका असे वाद लेने वो भी तीरत्यात्रा करके आई है न? ओम नमोना रायर, ओम नमोना रायर सबको बुला तो लियो है मैने पर मैं प्रावच्चन में का सुनाऊंगी? कशु समाजी ना आरो है दिपावली तो खले दादी पर आप आज ही क्यों सजा रहे हो? क्योंकि मेरे राम तो आज ही आएंगे मेरे आस्रम में क्योंकि मूच्छेंगे में स्रेमने पर आप दो ख्या तो थे, इस दोच्छेंगे में अंज़ग वाचिं दूजए आएंगे मैं पजय हुआ झाल